नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है भालचंद्र, Brahmandsiddhi Astro में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे कन्या लगन के लिए अक्टूबर 2020 का संपूर्ण राशिफल। कैसे होंगे ग्रह योग, कैसे होंगे ग्रहों के राशांतर और वो आपके राशि पर किस प्रकार से परिणाम करने वाले हैं, कौन से निर्णय आपको लेने हैं, कौन से निर्णय आपको टालने हैं, सभी के बारे में चर्चा इस वीडियो में हम करने वाले हैं। तो चलिए सबसे पहले शुरुआत करते हैं सूर्य ग्रह से। सूर्य के बारे में अगर देखा जाए तो जो सूर्य ग्रह है वो आप ही के लगन में या फिर आप ही के राशि में भ्रमण कर रहा है और दिनांक 18 तारीख के बाद यह जो सूर्य है वो आपके द्वितीय भाव में भ्रमण करेगा। जो सूर्य है वह आपका व्यय भी है, तो दो तीन बातें उसके ऊपर थोड़ा सा ध्यान रखना आवश्यक है। आपने देखा होगा कि सितंबर, करीबन सितंबर 15-16 तारीख के बाद का जो समय है वो आपके लिए बहुत ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक हुआ है और बहुत ज़्यादा स्ट्रेस आए हैं, बहुत ज़्यादा टेंशन आए हैं, जिसकी वजह से आपको प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशंस आपके थोड़े बड़े हैं। तो वही जो स्ट्रेस होगा वही बना रहेगा करीबन 18 तारीख तक। और 18 तारीख के बाद का जो समय है, जैसे ही ये, ये जो रवि ग्रह है आपके द्वितीय भाव में आ जाएगा तो आपके जो स्पेंडिंग्स रहेंगे, मतलब आपके जो खर्चे होंगे उस पर थोड़ा सा ध्यान देना आवश्यक है। और जो स्पेंडिंग होगी वो आपकी जो ज़रूरतें हैं, जो बेसिक नीड जिसे हम बोलते हैं, उसके लिए नहीं होगी। ऐसी आप स्पेंडिंग कर सकते हो जिसके आ, मतलब जिसका कोई और नहीं या छोर ना हो, या फिर आप जिसे ज़्यादा पसंद करते हो ऐसी कोई स्पेंडिंग हो सकती है, मतलब जिसके कोई मायने नहीं रहेंगे। तो इसी के ऊपर थोड़ा सा ध्यान रखना ज़्यादा आवश्यक होगा। उसी प्रकार हम देखेंगे कि रवि के साथ बाकी जो ग्रह हैं वो किस प्रकार से उसके जो परिणाम है होने वाले या फिर उसके जो योग है वो होने वाले हैं। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे कि रवि और मंगल का प्रतियोग होने जा रहा है। रवि जो कि आप ही के सप्तम भाव में है, उसके साथ जो रवि मंगल है वह प्रतियोग करने जा रहा है। यहाँ पर अगर देखा जाए तो जो मंगल है वो वक्री अवस्था में है और इसका जो प्रभाव देखा जाएगा, मतलब रवि और मंगल का जो प्रतियोग है, इस ग्रह योग का जो प्रभाव देखा जाएगा वो करीबन 12 तारीख से 14 तारीख तक का है। तो इस कालावधि के दरमियान आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है और इसके ऊपर थोड़ा सा ध्यान रखना ज़्यादा आवश्यक है, क्योंकि ये जो तकरार है वो बढ़ सकती है। देखिए आपकी आपको जो समय है वो इतना अच्छा नहीं चल रहा है, स्ट्रेस लेवल बहुत बढ़ रहा है, इसकी वजह से होता क्या है और आपकी जो राशि है ज़्यादा स्ट्रेस, आपका जो लगन है ज़्यादा स्ट्रेस सहन नहीं करता। मतलब अगर स्ट्रेस आ जाए तो आप मतलब पूरी तरह से बौखला जाते हो या फिर निर्विचार हो जाते हो, आपकी जो डिसीजन पावर है वो थोड़ी कम हो जाती है। तो और जैसे ही अभी जो समय चल रहा है स्ट्रेस आपके ऊपर बहुत ज़्यादा होने के कारण आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ आपकी नहीं बन सकती या फिर नहीं बनने वाली, तो इसकी चीज़ पर ध्यान रखना बहुत ज़्यादा आवश्यक होगा। उसी प्रकार यह जो रवि है, जो रवि है उसके साथ हर्षल का प्रतियोग भी होने जा रहा, जा रहा है। रवि जैसे कि आपके द्वितीय भाव में भ्रमण करेगा, उसके बाद यह जो हर्षल है उसके साथ वो प्रतियोग करने जा रहा है। और इसका जो कालावधि, इसकी जो दिन है वह 30 तारीख और 31 तारीख का जो दिन है उसमें रवि और हर्षल का प्रतियोग होने जा रहा है। रवि आपके द्वितीय भाव में होगा और जो हर्षल है वो आपके अष्टम भाव में होगा। देखिए ये जो दो दिन है बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। आपको मतलब किसी ना आपके घर के लोग या फिर कोई अन्य व्यक्ति के साथ आपके पैसों को लेकर प्रॉब्लम हो सकती है, मतलब ऐसी प्रॉब्लम हो सकती है जो कि आपके लिए बहुत ज़्यादा नेगेटिव हो सकती है, प्रॉब्लम लेके आ सकती है। तो इस दिन दो दिनों में जैसे ही जैसे मैंने कहा कि ये जो ग्रह योग है आपके लिए प्रॉब्लम वाला हो सकता है, तो ध्यान रखना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक है। इसके बाद हम चर्चा करेंगे मंगल ग्रह के बारे में। मंगल ग्रह के बारे में अगर देखा जाए तो जो मंगल ग्रह है आपके अष्टम भाव में है और वक्री होकर वो आपके सप्तम भाव में भी भ्रमण करेगा। और यह मंगल वक्री ग्रह वक्री है तो ये बात आपके लिए काफ़ी ज़्यादा मायने रखता है, क्योंकि इस महीने में बुध भी वक्री है, तो आपका जो लगन है इसके लिए ये बात बहुत ज़्यादा अलार्मिंग है। आपने देखा होगा ये जो मंगल ग्रह है वो पिछले महीने के मतलब सितंबर के करीबन 17-18 तारीख से ये जो मंगल ग्रह है, सत्रह अठारह नहीं सोलह पंद्रह सोलह तारीख से ये जो मंगल ग्रह है वो वक्री अवस्था में है। तो इसकी वजह से आपको सेहत के बारे में प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशंस चल रहे हैं और वो बने रहेंगे इस महीने में भी। उसके जो कारण है वो अलग तरह के, जो मंगल वक्री है इसकी वजह से आपको सेहत के बारे में प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशंस आ सकते हैं, जिसके जिसका जो असर है वो आपको आपके मनस्थिति पर भी हो सकता है। और ये जो मंगल ग्रह है आपका अष्टमेश भी है और आपका तृतीयेश भी है, तो सबसे इंपॉर्टेंट बात सेहत के ऊपर ध्यान रखना काफ़ी ज़्यादा आवश्यक होगा। दूसरी ज़्यादा महत्वपूर्ण बात, आपके जो भाई बहन होंगे उनसे भी आपको कुछ गलत प्रकार के अनुभव आ सकते हैं, तो आप आपकी जो मानसिकता है, आपकी जो साइकी है उसके ऊपर नियंत्रण रखना, कंट्रोल रखना बहुत ज़्यादा आवश्यक होगा। ये बात काफ़ी ज़्यादा, क्योंकि यह जो मंगल ग्रह है वो वक्री अवस्था में है, वो आपको प्रॉब्लम में ला सकता है सेहत के बारे में, तो ध्यान रखना बहुत ज़्यादा आवश्यक है। तो अब हम देखेंगे यह जो मंगल ग्रह है उसका बाकी ग्रहों के साथ के जो योग होंगे उस पर क्या असर होगा। तो सबसे पहले जो मंगल वक्री है उसके साथ जो बुध भी वक्री है उसका प्रतियोग होने जा रहा है। उसका जो कालावधि होगा 6 तारीख से लेकर 8 तारीख तक का होगा। जो मंगल आपके अष्टम भाव में वक्री है उसके साथ आपके द्वितीय भाव का जो बुध वक्री है उसका प्रतियोग होने जा रहा है और यहाँ पर सेहत के बारे में कॉम्प्लिकेशंस आ सकते हैं और वो जो कॉम्प्लिकेशन सडन कॉम्प्लिकेशंस रहेंगे, मतलब उसके बारे में आपको पता नहीं चलेगा, 2-3 दिनों में ही बातें ऐसी एक्सट्रीम लेवल तक जा सकती है, वो पैसे के मामले में हो सकती है या फिर आपके सेहत के मामले में हो, हो सकती है। और इसकी बॉटम लाइन एक ही रहेगी, आपको स्ट्रेस बहुत ही ज़्यादा बना रहेगा, तो आपके लिए ये बात काफ़ी ज़्यादा मायने रखते हैं, तो ध्यान रखना काफ़ी ज़्यादा आवश्यक है। जो मैंने दिन बताए 6, 7 और 8, इन तारीखों के दरमियान यह जो प्रतियोग है इसका जो परिणाम है, इसका जो प्रभाव है वो ज़्यादा देखा जाएगा। उसी प्रकार मंगल और गुरु का केंद्र योग भी होने जा रहा है। मंगल जो कि वक्री है उसके साथ जो गुरु है, जैसे कि मंगल आपके सप्तम भाव में वक्री होकर आएगा, उसके साथ जो गुरु चतुर्थेश है उसका केंद्र योग होने जा रहा है। उसका जो कालावधि होगा वो कालावधि 18 तारीख से लेकर 20 तारीख तक का होगा। देखिए इसमें क्या होगा, दो तीन बातें हैं। पहले तो बात, मंगल जैसे आपके सप्तम भाव में वक्री होकर आ जाएगा तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनसे आपका नहीं जमेगा। छोटी मोटी बातों को लेकर कॉम्प्लिकेशंस प्रॉब्लम हो सकते हैं, वो प्रॉब्लम बड़े भी हो सकते हैं और उसका जो परिणाम है, उसका जो इफेक्ट है वो आपकी जो आपके जो घर का जो स्वास्थ्य होगा, मतलब घर के जो लोग होंगे उनके ऊपर भी हो सकता है। तो फैमिली से रिलेटेड भी कॉम्प्लिकेशन प्रॉब्लम आ सकते हैं। जो मैंने कालावधि बताया उसमें थोड़ा सा ध्यान रखना आवश्यक है। 18, 19 और 20 इन तारीखों में थोड़ा सा खुद पर नियंत्रण रखना ज़्यादा आवश्यक है। क्योंकि मैं क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि आपके लगन के लिए दो सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण ग्रह होते हैं, मंगल और बुध, वो दोनों भी वक्री हैं। इस वजह से ये जो महीना है अक्टूबर का आपके लिए स्ट्रेसफुल साबित हो सकता है। उसी प्रकार अब हम देखेंगे कि बुध ग्रह के बारे में कि बुध आपके लिए कैसे परिणाम ला सकता है। बुध जो है आपके द्वितीय भाव में है, लेकिन यह भी बुध जैसे मैंने कहा कि वक्री अवस्था में चल रहा है। ये जो बुध है वो आपका दशमेश भी है और आपका लग्नेश भी है। तो दो तीन बातें, जैसे अब हम शुरुआत से ही बात कर रहे हैं कि आपके सेहत के बारे में प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशन हो रहा है, हो सकता है। और जो भी आपका करियर है, मतलब अगर आप नौकरी करते हो या फिर व्यवसाय करते हो, वहाँ पर के जो परिणाम होंगे वो भी काफ़ी अलग साबित होंगे। मतलब जैसा आप चाह नहीं चाहते उस प्रकार का होगा। और आ, जैसे मैंने शुरुआत में भी कहा कि आपका जो लगन है वो ज़्यादा स्ट्रेस नहीं सह सह पाता। तो अगर आपका मतलब जो जो भी आपका करियर है उसमें भी अगर प्रॉब्लम आ रहा है, जैसा आप चाहते हो उस प्रकार से नहीं हो रहा है, दूसरी ज़्यादा महत्वपूर्ण सेहत के बारे में, तो फिर और आपका जो लगन है सेहत को बहुत, सेहत से बहुत ज़्यादा डरता है या फिर सेहत के बारे में अगर कोई कॉम्प्लिकेशन आ जाए तो आपका आपकी जो एनर्जी है पूरी तरह से डाउन हो जाती है। तो यही भाव है जिसकी वजह से स्ट्रेस लेवल काफ़ी ज़्यादा बना रहेगा और उसका जो परिणाम है वो स्पेंडिंग के ऊपर भी रहेगा, क्योंकि करियर के मामले में जो भी आपका करियर है उसके संदर्भ में कुछ अलग प्रकार के परिणाम, नेगेटिव परिणाम, नकारात्मक परिणाम आपको मिल सकते हैं। तो थोड़ा सा खुद पर नियंत्रण रखना, संयम रखना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक होगा। अब हम चर्चा करेंगे बुध के साथ बाकी जो ग्रह है उसके जो परिणाम है वो किस प्रकार से होंगे। तो बुध और हर्षल का प्रतियोग होने जा रहा है। बुध जो कि आपके द्वितीय भाव में वक्री अवस्था में होगा, उसके साथ जो हर्षल है आपके अष्टम भाव में उसका प्रतियोग होने जा रहा है। इसका जो कालावधि है, इसके जो दिन है वो 19, 20 और 21 तारीख का होगा। दो तीन बातें उसके ऊपर थोड़ा ध्यान ध्यान रखना आवश्यक है। आप अपने जो इमोशंस है, आपकी जो भावनाएं हैं उस पर नियंत्रण रखना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक होगा। और इन तीन दिनों में किसी भी प्रकार के बड़े निर्णय जो कि आपके पर्सनल लाइफ से संबंधित भी हो सकते हैं या फिर फाइनेंशियली भी संबंधित हो सकते हैं, तो पैसे के मामले में या फिर आपके जो पर्सनल कॉम्प्लिकेशन रहेंगे, बिल्कुल उसके बारे में बड़े निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना। अगर आप लेते हो तो प्रॉब्लम में काफ़ी ज़्यादा आ सकता है, क्योंकि बहुत जो भी इंपॉर्टेंट ग्रह है आपके लगन के लिए वो वक्री अवस्था में चल रहे हैं और उसके जो परिणाम होंगे वो सीधे सीधे आपके मानसिक स्वास्थ्य पर हो सकते हैं। तो ध्यान रखना बहुत ज़्यादा आवश्यक है।
उसी प्रकार अब हम चर्चा करेंगे गुरु ग्रह के बारे में। गुरु ग्रह के बारे में अगर देखा जाए तो गुरु आपके चतुर्थ भाव में है, स्वयं के राशि में है और सबसे शुभदायी जो बात है वो मार्गस्थ है। अभी देखिए, आपने देखा होगा कि पिछले करीबन तीन चार महीने से ये जो गुरु है वो वक्री अवस्था में चल रहा था, लेकिन पिछले महीने से ही सितंबर से ही ये जो गुरु ग्रह है वो मार्गस्थ हो जा हो रहा है, जो कि आपके लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण साबित होगा। आपका ये जो गुरु ग्रह है वो चतुर्थेश भी है और चतुर्थ स्थान में भी वो मार्गस्थ हो चुका है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। इसकी जो इसका मतलब जो परिणाम होगा वो आपका जो घर का स्वास्थ्य होगा, घर के जो लोग होंगे वो आपके लिए बहुत ज़्यादा कोऑपरेटिव होंगे, मतलब उनसे आपको काफ़ी अच्छी मदद मिलेगी। आपका जो मोरल है वो काफ़ी हाई होगा, वो आपको हमेशा एनकरेज करते रहेंगे, जो कि आपके लिए और आपके लगन के लिए और जो समय आपका चल रहा है उसके लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण साबित होगा। उसी प्रकार आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है वो भी आपके लिए काफ़ी मददगार साबित हो सकते हैं। अगर उनकी जो भी सलाह है वो सलाह अगर आप मानते हो तो आपके लिए जो भी स्ट्रेस बना रहेगा फाइनेंशियली या फिर हेल्थ हेल्थ वाइज वो काफ़ी ज़्यादा कम होगा। जो भी वो आपको सलाह देंगे उसके ऊपर थोड़ा सा अमल करना अगर आप, क्योंकि आपका जो लगन है सामने वाले व्यक्ति पर विश्वास जल्दी नहीं रखता, तो यही बात है। लेकिन थोड़ा सा आपको इसमें चेंजेस करने होंगे क्योंकि, क्योंकि हमेशा हम सही नहीं होते, तो यही बात है। थोड़ा सा आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है वो जो भी आपको अगर सलाह देते हैं उसके ऊपर आप अगर आप चलते हो तो जो भी स्ट्रेस या प्रॉब्लम आपको आ रहे हैं वो काफ़ी मायनों में कम हो सकते हैं। तो गुरु के बारे में हम चर्चा कर रहे थे। ये जो गुरु है वो आपके चतुर्थ भाव में मार्गस्थ हो चुका चुका है और स्वयं की राशि में है। पंचम दृष्टि से यह जो गुरु है वो आपके अष्टम भाव को देख रहा है, सप्तम दृष्टि से आपके दशम भाव को देख रहा है और नवम दृष्टि से आपके व्यय भाव को देख रहा है। तो ये बात बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। जो मैंने आपको बात कही कि आपके सेहत के बारे में बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेशंस आ रहे हैं बुध और मंगल वक्री होने के कारण, लेकिन ये जो गुरु है ये गुरु करेगा क्या कि जो भी प्रॉब्लम आप, आपको आएंगे वो बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम लेवल तक नहीं जाएंगे, क्योंकि जो गुरु है वो उतनी ज़्यादा एक्सट्रीम लेवल तक आपकी प्रॉब्लम नहीं लेके जाएगा। ये आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण बात है। उसी प्रकार दशम भाव पर भी इस गुरु का जो दृष्टि होगी वो देखी जाएगी। तो करियर के मामले में भी ऐसी कोई बड़ी प्रॉब्लम आपको नहीं आ, नहीं आएंगे जब तक आप खुद ऐसे डिसीजन नहीं लेते। देखिए, अगर आप सोचते हो बहुत ज़्यादा स्ट्रेस बन चुका है, करियर के बारे में नौकरी छोड़नी चाहिए, आपको बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी है, बहुत ज़्यादा काम दिया जा रहा है, जो परिस्थिति है वो काफ़ी ज़्यादा अलग है, आपके विरोध में जा रहा है, तो अगर आपने खुद खुद अगर आप स्वयं अगर आप कोई जॉब छोड़ते हो तो वो आपकी गलती होगी, लेकिन जो गुरु है आपका वो जॉब नहीं छोड़, छोड़ मतलब नहीं छोड़ेगा, आपके पूरा साथ देगा। जो गुरु की दृष्टि है वो उसके ऊपर थोड़ा सा ध्यान रखना ज़्यादा आवश्यक होगा। उसी प्रकार यह जो गुरु है वो मतलब नवम दृष्टि से आपके व्यय भाव को भी देख रहा है, तो आपका जो व्यय है, जो मैंने पैसे के बारे में कहा, उस पर भी थोड़ा सा अंकुश रखेगा ये गुरु। तो जो गुरु का भ्रमण है आपके लिए काफ़ी ज़्यादा शुभ फलदायी होगा। अब हम देखेंगे गुरु के जो योग है उसके परिणाम आपके लिए किस प्रकार के हो सकते हैं। तो गुरु और शुक्र का त्रिकोण योग होने जा रहा है, इसका जो कालावधि होगा 18 से 20 तारीख तक।
जो गुरु है आपके चतुर्थ भाव में है, उसके साथ जो शुक्र है वह नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहे हैं। तो देखिए इसका ये जो कालावधि है, ये कालावधि करीबन 18 तारीख से लेकर 20 तारीख तक का होगा। तो बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में होने के कारण आप थोड़ा बहुत अध्यात्म के तरफ झुक सकते हैं। ये बात बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि अगर आप आपका जो लगन है थोड़ा सा डरता है, कॉन्फिडेंस लेवल थोड़ा कम होता है, तो होता क्या है कि अगर ऐसी कोई स्ट्रेसफुल कंडीशंस तैयार हो जाती है तो आप खुद से कोई निर्णय नहीं ले पाते, तो आप थोड़ा सा अध्यात्म के मार्ग पर जाने की संभावना ज़्यादा है। उसके संदर्भ में कुछ विचार आ सकते हैं, कुछ अच्छे इंट्यूशंस वगैरह आ सकते हैं। अगर ऐसे कोई विचार आते हैं, अगर ऐसे कोई इंट्यूशंस आते हैं, उसके ऊपर ज़रूर ज़रूर अमल करना, क्योंकि इस, उसके कारण आपका जो मोरल है, आपकी जो मानसिक स्थिति है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी हो सकती है, स्ट्रांग हो सकती है, मजबूत हो सकती है। तो यह बात होगी। और दूसरी ज़्यादा महत्वपूर्ण बात, यह जो शुक्र है वो आपका द्वितीय भी है। इसके कारण पैसे के मामले में भी जो भी जो भी आपको पैसे के मामले में प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशंस आ रहे हैं उसके संदर्भ में कुछ नए आइडियाज़ वगैरह आ सकते हैं, इंट्यूशंस के माध्यम से वो आइडियाज़ आपको आ सकते हैं, उसके ऊपर ज़रूर अमल करना। उसी प्रकार यह जो अब हम देखेंगे शुक्र के बारे में। शुक्र जो ग्रह है वह ग्रह आपके व्यय भाव में भ्रमण कर रहा है। दिनांक 24 तारीख के बाद ये जो ग्रह है वह आप ही के लगन में आ रहा है। शुक्र आपके लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण साबित होगा। देखिए जैसे ये आपके व्यय भाव में है तो थोड़ा सा इस संपूर्ण महीने में, जैसे अभी भी महीने का, फिर थोड़ा सा आध्यात्मिक मार्ग में आप झुके रहेंगे या फिर आध्यात्मिक विचार आपके मन में आ रहे आ, आते रहेंगे, क्योंकि बहुत ज़्यादा स्ट्रेस होने के कारण किस तरह से खुद को शांत रखा जाए, किस तरह तरह से खुद को स्थिर रखा जाए, स्टेबल रखा जाए, तो इस प्रकार के विचार आपके आ सकते हैं। उसके संदर्भ में कुछ मतलब एक्शन भी आप ले सकते हो, जैसे कि मेडिटेशन है या फिर भगवान की जो भक्ति जिसे हम कहते हैं, भक्ति मार्ग पर भी आप चल सकते हो, उसके जो अनुभव है वो आपको आ सकते हैं। इस प्रकार के विचार आपको आ सकते हैं। जैसे ही 24 तारीख के बाद ये जो शुक्र है वो आप ही के लगन में या फिर आप ही के राशि में आ जाएगा, तो पैसे के मामलात में जो भी प्रॉब्लम आपको हो रहे थे या फिर आप उसके उससे थोड़ा सा आपको स्ट्रेस आ रहा तो वो धीरे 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 कम होते हुए नजर आएंगे। यह जो शुक्र है, यह शुक्र हर्षल के साथ नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। यह जो शुक्र आपके व्यय भाव में है उसके साथ हर्षल जो क्या क्या आपके अष्टम भाव में है वो नवपंचम योग करने जा रहा है। तो जो मैंने कहा कि इंट्यूशंस वगैरह आपको काफ़ी अच्छे आ सकते हैं अध्यात्म के संबंध में या फिर भक्ति मार्ग में अगर आप, आप हो तो उसके बारे में कुछ अच्छे इंट्यूशंस वगैरह आ सकते हैं। इसका जो कालावधि है वो 9 तारीख से लेकर करीबन 11 तारीख तक का होगा। उसी प्रकार शुक्र और नेपच्यून का प्रतियोग भी होने जा रहा है, उसका कालावधि होगा 17 तारीख से लेकर करीबन 19 तारीख तक। शुक्र जो कि आपके व्यय भाव में है उसके साथ जो नेपच्यून आपके षष्ठ भाव में है उसका प्रतियोग होने जा रहा है। इन्वेस्टमेंट के संदर्भ में इस कालावधि में ध्यान रखना आवश्यक। मैं तो यही यही कहूँगा कि संपूर्ण ये जो महीना है अक्टूबर 2020 का जो संपूर्ण महीना है, अगर आप बड़े इन्वेस्टमेंट करते हो तो ध्यान रखना ज़्यादा आवश्यक है कि आपकी जो इन्वेस्टमेंट प्लान है या फिर आप, आप जो इन्वेस्टमेंट करोगे वो फंसने की संभावना ज़्यादा है। आपके जो विचार है या आपके जो निर्णय है, आपकी जो डिसीजन है वो गलत होने की संभावना इस महीने में ज़्यादा हो सकती है। तो इसके ऊपर थोड़ा सा चेक रखना, ध्यान रखना ज़्यादा आवश्यक होगा और फंस जाने के, चीटिंग होने की संभावना ज़्यादा, खुद से खुद से ही आप फंस जाओगे तो ध्यान रखना काफ़ी ज़्यादा आवश्यक है। उसी प्रकार यह जो शुक्र है, ये शुक्र नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग भी करने जा रहा है। जैसे ही यह शुक्र आप ही के राशि में या फिर लगन में आ जाएगा तो आपके पंचम भाव में जो शनि है उसके साथ यह जो शुक्र है वो नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। अब ये जो योग है आपके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, बहुत ज़्यादा फायदेमंद है। उसके जो परिणाम है वो भी आपको अच्छे मिलेंगे और इसका जो कालावधि है वो 23 तारीख से लेकर करीबन 25 तारीख तक का होगा। तो जो भी स्ट्रेस, जो भी टेंशन, जो भी प्रेशर आपको आ, आया था संपूर्ण महीने में, वो धीरे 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 कम होते हुए नजर आएगा। क्योंकि ये जो शनि है, शनि शुक्र का जो नवपंचम योग है वो आपको पैसे के मामले में कुछ नए आइडियाज़ दे सकता है या फिर जो भी प्रॉब्लम आपको हुए हैं उसके उससे किस तरह से बाहर निकाला जाए उसके संदर्भ में कुछ नई कल्पनाएं वगैरह आ सकते हैं जो कि आपके लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण साबित होगी। उसी प्रकार हर महीने में अमावस और पूर्णिमा आती है। अभी ये जो दो घटनाएं हैं वो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होती है क्योंकि सूर्य और चंद्रमा का जो आकर्षण होता है पृथ्वी के प्रति वो काफ़ी ज़्यादा माना जाता है इन दो दिनों में या फिर दो घटनाओं में। तो इसी वजह से हमारी जो इमोशंस होती है, हमारी जो भावनाएं होती है वो काफ़ी ज़्यादा तीव्रतम होती हैं। इसी वजह से अमावस और पूर्णिमा के दिन किसी भी प्रकार के बड़े निर्णय नहीं लेने चाहिए, कमिटमेंट नहीं करने चाहिए, प्रॉमिसेस नहीं करने चाहिए। ऐसे ऐसे निर्णय जिसकी वजह से आपकी जो लाइफ है, आपका जो जीवन है वो टिल्ट हो सकता है, उसको नई दिशा मिल सकती है, ऐसे निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना, क्योंकि भावनावश होकर अगर आप निर्णय लेते हो तो वो चूकने की संभावना ज़्यादा होती है। और इस महीने में मतलब अक्टूबर 2020 में जो पूर्णिमा होगी वो दो दिनों में, दो पूर्णिमा इस महीने में है, एक तारीख को और इकतीस तारीख को, और जो अमावस है वो 16 तारीख को है। तो एक तारीख, 16 तारीख और 31 तारीख, इन तीन दिनों में किसी भी प्रकार के बड़े निर्णय नहीं लेना, बड़ी कमिटमेंट नहीं करना और पैसे के मामले में किसी भी प्रकार के मामले में कोई भी बड़ी बात बिल्कुल भी नहीं करना, डिसीजन बिल्कुल भी नहीं लेना। तो दोस्तों ये था कन्या लगन के लिए अक्टूबर 2020 का संपूर्ण राशिफल। आपका ये राशिफल कैसे लगा, आपने किस तरह से अनुभव किया, नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करना। और अपना जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इसे भी लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना। धन्यवाद।